देखिए, ये बात बिल्कुल सच है कि आजकल हम सब थोड़ा सा हेल्थ कॉन्शियस हो रहे हैं और होना ही चाहिए। हर किसी को अपने हेल्थ का ध्यान रखना चाहिए और रोज़ रोज़ अनहेल्दी चीज़ें खाने से बचनी चाहिए। ऐसे में अगर किसी को मैदे से बनी हुई केक नहीं खानी हो तो घर पर रखी हुई एक कप सूजी से आप बना सकते हैं ये suji chocolate cake, वो भी बिना ओवन। ये केक बहुत ही अच्छा फूलता है, सॉफ्ट है, मॉइस्ट है और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ये केक बहुत ही टेस्टी बनता है। इस केक को बेकरी जैसे केक जैसे सजाने के लिए आज हम एक बूंद क्रीम का इस्तेमाल नहीं करेंगे, ना फ्रेश क्रीम, ना व्हिपिंग क्रीम, ना किसी व्हिपिंग क्रीम पाउडर। दूध से गार्निश बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी और बेकरी के केक से ज़्यादा सेटिस्फाइंग होगी, ज़्यादा टेस्टी होगी और हेल्दी भी होगी, जो बेकरी वाली केक में नहीं होती है। तो किस बात की इंतज़ार, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, पूरा देखिएगा।
हाय एवरीवन, मैं हूं Sunita, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Sony's Kitchen.
ये suji chocolate cake को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक कप सेमोलिना यानी कि सूजी या रवा जिसे कहते हैं। ये रवा मोटी हो पतली हो कोई भी चल जाएगी, बस आप एक कप मेज़र करके ले लेना। अब इसके अलावा हम इसमें डालेंगे एक कप दूध। आप कोई कटोरी भी सेट कर सकते हैं। आप एक कटोरी अगर सूजी डालते हैं तो एक कटोरी आपको दूध डालना है। ध्यान रहे ये दूध रूम टेम्परेचर में हो, ना ठंडा ना गर्म, कोई भी दूध चलेगी, फुल फैट टोन्ड मिल्क कोई भी चलेगी। इसे मिक्स करने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच वाइट विनेगर, जो कि इस तरीके से बॉटल्स में आती है। मुझे ये तीस रुपए की बॉटल मिली है। अब इसे मिक्स करेंगे। अगर आपके पास ये विनेगर नहीं है तो आप क्या करें, एक कप सूजी लेते हैं ना, आधा कप दूध, आधा कप उसमें दही डाल दे। बस ध्यान रहे दही बहुत दिन पुराना खट्टा सा ना हो, पतला दही ना हो, फ्रेश दही का इस्तेमाल करें। अब 10 मिनट ढक के छोड़ने के बाद देखिए सूजी थोड़ी सी फूल गई है और ये गाढ़ा सा हो गया है। अब इस मिश्रण को हम एक मिक्सर जार में ले लेंगे और इसे पीस लेंगे। इसीलिए मैंने आपको कहा था सूजी मोटी हो पतली हो कोई भी चलेगी, क्योंकि एट the last हमें इसे पीसना ही है। जब आप सूजी को दूध में भिगो करके पीसते हैं ये बहुत ही अच्छा सॉफ्ट हो जाता है, पिस जाता है, तो केक बहुत ही अच्छा फूलता है। तो चलिए मैं इसे पीस लेती हूँ। और पीसते समय मैंने इसमें थोड़ा सा दूध और डाला ताकि अच्छे से पीस सके। इस तरीके से बैटर रेडी हुआ। अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा कप घर का पिसी हुई चीनी। अब अगर ठीक ठाक आप मीठा खाते हो तो आप तीन चौथाई कप पिसी हुई चीनी डालें। मुझे थोड़ा सा कम मीठा पसंद है इसलिए मैंने आधा कप डाला है। एक चौथाई कप मैं डाल रही हूँ सनफ्लावर रिफाइंड ऑयल। इसके जगह चाहे तो आप घी या फिर मेल्टेड बटर भी ले सकते हैं, बस सरसों का तेल आपको नहीं लेना है।
मैं यहाँ पे एक तिहाई कप डाल रही हूँ ये डच कोको पाउडर, लेकिन आप अगर थोड़ा सा कोको पाउडर कम डालना चाहे तो एक चौथाई कप डालें। मुझे थोड़ा सा ज़्यादा चॉकलेटी पसंद है, इसीलिए मैंने एक तिहाई कप डाला है। और डच कोको पाउडर डालेंगे तो बहुत ही अच्छा डार्क कलर का केक बनेगा, लेकिन अगर ये आपके पास नहीं है तो आप नॉर्मल कोको पाउडर भी डाल सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे जिससे कि इसमें कोई गुठलियाँ ना हो। अब इसमें जाएगा एक छोटी चम्मच वेनिला एसेंस, लेकिन ये ऑप्शनल है क्योंकि ऑलरेडी हमने कोको पाउडर डाला है। अगर आपके पास वेनिला एसेंस नहीं है तो आप इसे स्किप कर दीजिएगा। अब लास्ट में हम ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर, आधी छोटी चम्मच बेकिंग सोडा। दोनों ही अलग-अलग इंग्रेडिएंट है, दोनों को ध्यान से देख करके डालिएगा। सूजी केक में बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा लास्ट में ही डाला जाता है, ये ध्यान रहे। और हाँ, अगर आपके पास बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा दोनों ही नहीं है तो आप इसके बदले एक छोटी सी पैकेट इनो फ्रूट सॉल्ट की डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। देखिए बैटर हमारा रेडी है। साइड में मैंने तवा गर्म होने के लिए रख दिया है चूल्हे पर, गैस के चूल्हे पर। और यहाँ पर देखिए मैंने लिया है एक छः इंच का केक टिन, इसमें मैंने बटर पेपर लगाया है। ये बटर पेपर को आप घर पर ही रेडी कर सकते हैं। कोई भी नोटबुक का प्लेन पेपर लेकर के, केक टिन के साइज़ में कट करके तेल या बटर लगाकर चिपका लीजिएगा, नहीं तो आप केक टिन में तेल लगाइए, थोड़ी सी मैदा छिड़क लीजिए, आप बैटर डाल सकते हैं। अब यहाँ पर हमारा तवा गर्म हो चुका है। तवे के ऊपर मैंने एक वायर रैक रखा है। आपके पास ये वायर रैक ना हो तो कोई भी प्लेट को उल्टा करके रखिए, उसके ऊपर केक टिन को रखकर भगोने से ढक दीजिए और ये केक को लो फ्लेम पे 30 मिनट के लिए बेक होने दीजिए। केक अगर 30 मिनट में रेडी नहीं हुआ है तो 5 मिनट और बेक कर सकते। बस ध्यान रहे जब आप भगोना हटाएंगे टूथपिक डालकर चेक करें, टूथपिक अगर क्लीन आता है तो केक रेडी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी केक रेडी हो चुकी है। इसे निकाल कर एक डैम्प क्लॉथ से ढक करके थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे तो ये ठंडा भी हो जाएगा और केक सॉफ्ट रहेगा। इसीलिए ढक करके आप किचन प्लेटफॉर्म में ही ठंडा होने के लिए इसे साइड में रख दीजिएगा। चलिए जब तक हमारा केक ठंडा हो रहा है तब तक हम बनाते हैं चॉकलेट ट्रफल चॉकलेट गनाश, जिसके लिए मैं ले रही हूँ एक पैन में कटे हुए एक कप डार्क चॉकलेट कंपाउंड। मैंने मोर्डे कंपनी की चॉकलेट कंपाउंड ली है। अब इसमें जाएगा आधा कप दूध। वैसे तो इसमें फ्रेश क्रीम जानी चाहिए, बट आप लोगों की कमेंट आती है कि हमारे पास कोई क्रीम नहीं है, तो मैं आज दूध से ही बना रही हूँ। फ्लेम को ऑन करके अब हम लो पे कर देंगे। धीरे धीरे लो फ्लेम पे दूध गर्म होगी, चॉकलेट गर्म होगा, मेल्ट होना शुरू होगा। हमें बस कंटिन्यूसली चलाते रहना है जब तक दूध और चॉकलेट बिल्कुल मेल्ट होकर मिक्स ना हो जाए और एक सिल्की स्मूथ गनाश रेडी ना हो जाए।
और ये बहुत ही जल्दी मेल्ट होगा, आपको बिल्कुल इसे पकने के लिए ऐसे छोड़ना नहीं है, कंटिन्यूसली मिक्स करते रहना है और फ्लेम को तेज़ नहीं करनी है। जब ये इस तरीके से मिक्स हो जाएगा, फ्लेम को ऑफ कर दीजिए क्योंकि गनाश अभी काफ़ी गर्म है, ज़्यादा इसको नहीं पकानी है। पैन गर्म है तो कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे और तब तक हम इसमें एक बड़ा चम्मच बटर भी डाल देते हैं जिससे बढ़िया सी शाइन आ जाएगी। और चॉकलेट गनाश अभी गर्म है तो बटर ऑटोमेटिकली इसमें मिक्स हो जाएगा, फ्लेम ऑन करने की ज़रूरत नहीं है। देखिए फ्लेम ऑफ है। अब ये जो हमारे पास चॉकलेट गनाश या चॉकलेट ट्रफल रेडी हुआ है, इसमें से थोड़ा सा पैन में बचाएंगे हम, बाकी का निकाल कर एक कप में मैं निकाल कर फ्रिज में रख दूंगी, जिससे थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो गाढ़ा हो जाएगा और केक में काम करने में आसानी होगी हमें। यहाँ पर देखिए हमारा जो केक है बढ़िया ठंडा हो चुका है। अब इसे अनमोल्ड करके बटर पेपर को हम हटा लेते हैं। साइड में बटर पेपर लगाने से आप देख सकते हैं मेरी जो केक है साइड में कभी क्रिस्पी नहीं होती है, बहुत ही परफेक्ट केक बनकर रेडी होता है। और ये सूजी केक आप देखिए कितना अच्छा राइज हुआ है, बहुत ही अच्छी हाइट आई है। अगर केक टिन की हाइट थोड़ी और होती तो इतना डोम शेप नहीं आता और भी केक की हाइट मुझे मिल जाती थी। फिर भी इस केक में से आप आराम से चार लेयर कट कर सकते हैं। देखिए कितना सॉफ्ट है। चलिए अब ये डोम शेप को हम फटाफट हटा लेते हैं और इस डोम शेप को यूज़ करके आप केक की गार्निशिंग भी कर सकते हैं। आ, केक की डेकोरेशन के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। मैंने कई बार बताया है, बॉल्स बनाकर गोल्डन डस्ट लगा करके आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर जो चॉकलेट वर्मिसेली आती है उससे लगा करके केक की डेकोरेशन में इसे यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप ऐसे ही खा सकते हैं। अब मैं एक थ्रेड के मदद से केक को तीन लेयर में कट कर रही हूँ, क्योंकि हम आज थोड़ा सा कम चॉकलेट यूज़ कर रहे हैं। एक कप चॉकलेट कंपाउंड है हमारे पास, ज़्यादा नहीं है, तो इसीलिए तीन लेयर में, नहीं तो चार लेयर आराम से कट जाते थे। देखिए केक कितना अच्छा जालीदार बना है, बहुत ही अच्छी हाइट आई है। चलिए केक को हमने तीन लेयर्स में कट कर ली। अब यहाँ पर हमारा जो चॉकलेट ट्रफल है ये परफेक्टली रेडी हो गया है। देखिए इसको हमें इतना ही गाढ़ा रखना है। अगर मैं थोड़ी देर और इसे फ्रिज में रखूँगी ये और भी ज़्यादा टाइट हो जाएगा। इससे क्या होगा ना, केक के ऊपर स्प्रेड करने में दिक्कत आएगी। ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी है केक के ऊपर स्प्रेड करने के लिए। अब यहाँ पर मैंने लिया है टर्न टेबल के ऊपर एक केक बेस बोर्ड। इसे आप डीआईवाई करके घर पे भी बना सकते हैं। थोड़ी सी मैं चॉकलेट ट्रफल लगा रही हूँ और एक लेयर में केक की रख रही हूँ। जो मिडिल लेयर होता है वो हमें नीचे रखनी होती है। अब यहाँ पर मैंने लिया है एक चौथाई कप पानी और ये मैंने ठंडा पानी लिया है और इसमें मैंने थोड़ी सी चॉकलेट गनाश जो हमने रेडी की थी वो डाल दी। मिक्स करके केक को मैंने अच्छे से मॉइस्ट किया।
और ध्यान रहे, सूजी केक बनाते हो तो अच्छे से इसे मॉइस्ट करें। और एक पतली सी लेयर में लगा रही हूँ चॉकलेट ट्रफल की, क्योंकि हमारे पास ट्रफल कम है। वैसे भी जब आप चॉकलेट ट्रफल केक बनाते हो, पतली सी लेयर ही लगाई जाती है, क्रीम जितना मोटा लेयर नहीं लगता है, क्योंकि चॉकलेट ट्रफल केक वैसे भी ज़्यादा वज़नदार होती है, तो अगर ज़्यादा लगाएंगे तो बजट बढ़ जाएगा। वैसे भी बेकरीज में ज़्यादा नहीं लगाया जाता, और क्योंकि हमारे पास आज फिर भी कम है तो पतली सी लेयर चॉकलेट की हम लगा रहे हैं। इससे भी केक बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन जाता है। अब केक की जो टॉप लेयर था, सबसे ऊपर का लेयर, वो मैंने मिडिल में रखा, इससे भी मॉइस्ट किया, इसमें भी एक पतली सी लेयर मैंने ट्रफल की लगा दी। और जो केक की सबसे नीचे वाली लेयर है उसे हम उल्टा करके ऊपर रखेंगे। इससे क्या होगा ना, केक की जो क्रम है वो बाहर नहीं आएगा, केक की फिनिशिंग अच्छे से हो पाएगी। इसे भी अच्छे से मैं मॉइस्ट कर रही हूँ। अब इसके ऊपर भी हम एक पतला सा लेयर क्रीम की लगाएंगे, चॉकलेट ट्रफल की लगाएंगे। हमारे पास अभी बहुत ही कम क्वांटिटी में ट्रफल बची हुई है, तो बिल्कुल एक पतली सी लेयर में लगा रही हूँ। वैसे भी हम ऊपर से चॉकलेट गनाश डालने वाले हैं, जिससे कि हमारी केक एक और लेयर चॉकलेट से कवर हो जाएगी, तो कोई दिक्कत नहीं है। और आप देख सकते हैं जो मेरी ट्रफल है वो बहुत ही इजीली स्प्रेड हो पा रही है, क्योंकि इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है। इन केस आपकी जो ट्रफल है ज़्यादा सेट हो गया हो, फ्रिज में ज़्यादा देर आपने रख दिया हो, टाइट हो गया है, तो आप इसको स्प्रेड करने के लिए पैलेट नाइफ़ को थोड़ा सा गर्म पानी के बर्तन में डिप करें, फिर उसे चॉकलेट को स्प्रेड करने में यूज़ करेंगे तो बहुत ही ईजिली चॉकलेट स्प्रेड होगी। अब इस केक को मैं पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रख कर निकाली हूँ। और यहाँ पर जो चॉकलेट गनाश मैंने बचाया हुआ था, फ्रिज के बाहर जो रखा हुआ था, वो भी थोड़ा सा गाढ़ा हो गया था। फिर मैंने इसमें एक चम्मच दूध डाला, फिर हल्का गर्म किया और मैं इसमें डाल रही हूँ। ध्यान रहे, गरम गरम चॉकलेट गनाश आपको केक के ऊपर नहीं डालना है। गनाश इतना आ, हो कि आप उंगली डिप करें तो आपको कोई ऐसा गरम महसूस नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब हमारे पास चॉकलेट गनाश भी बहुत ही लिमिटेड क्वांटिटी में है, इसीलिए मैंने पैलेट नाइफ से हल्का सा इसको स्प्रेड किया। साइड में फिर भी कवर नहीं हो रही थी तो मैंने एज ए स्क्रैपर ये एक्सपायर्ड वाली डेबिट कार्ड को यूज़ करके पूरे केक के ऊपर गनाश को मैंने स्प्रेड कर दिया। अब यहाँ पर मैं थोड़े से चार छोटे छोटे चॉकलेट्स बनाकर रखी थी डार्क चॉकलेट कंपाउंड से ही। इसके ऊपर मैं गोल्डन स्प्रे मार रही हूँ, जिससे कि हमारी सोने के बिस्किट्स रेडी हो जाएंगे और चॉकलेट केक में इसकी कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही सुंदर लगता है, बिल्कुल रॉयल लुक दे देती है ये गोल्डन बिस्किट्स। तो इस तरीके से स्प्रे मार करके दोनों तरफ मैं स्प्रे मार लूँगी। और यहाँ पर मेरे पास है थोड़े से चॉकलेट वर्मिसली, क्योंकि हमारे पास और ट्रफल नहीं है जिससे कि हम केक को और थोड़ा सा कोई डिज़ाइन बना सके केक के ऊपर, इसीलिए ये चॉकलेट वर्मिसली को यूज़ कर रही हूँ। नीचे एक बॉर्डर बना रही हूँ और फिर इसी चॉकलेट वर्मिसली के ऊपर के तरफ टॉप में भी हम एक बॉर्डर बना लेंगे साइड में।
क्योंकि आज हम जो केक को बना रहे हैं ना, बहुत ही लिमिटेड इंग्रेडिएंट के साथ बना रहे हैं। हमने इसमें कुछ भी नहीं, सूजी यूज़ किया और हमने दूध यूज़ किया और चॉकलेट कंपाउंड जो कि मतलब मेन इंग्रेडिएंट्स है। और छोटी छोटी तो बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा, ये विनेगर, ये सब तो घर पर होती है। जिनको केक बनाना होता है ना वो लोग घर पर रखते ही है, नहीं भी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, इनो आप डाल सकते हैं। तो बहुत ही लिमिटेड इंग्रेडिएंट के साथ मैं इस केक को बना रही हूँ और केक देखिए कितनी रॉयल लग रही है। मैंने दो चॉकलेट को बीच में प्लेस किया, फिर और दो बची हुई थी तो मैंने सोचा चलो साइड में भी इसे डाल देते हैं ऐसे। ये देखिए ऐसे मुझे जैसे समझ में आया मैंने इसे ऐसे डेकोरेट किया। आप अपनी क्रिएटिविटी के अनुसार इसे और सुंदर बना सकते हैं। और ये लुक आपको कैसी लगी ये भी मुझे कमेंट में बताना, और आप कैसे लुक बनाना जानते हो वो भी मुझे बता सकते हो। आप इस केक को बनाते हो तो इसकी पिक्स मुझे इंस्टाग्राम पर शेयर कर सकते हो। मेरे इंस्टाग्राम हैंडल की लिंक मैंने यहाँ पर और आ, मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, वहाँ पर मुझे फॉलो कर लीजिए। Facebook पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर भी आप अपने पिक्स मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। चलिए मैं अभी केक को काट करके आपको दिखाती हूँ। देखिए कितनी जूसी मॉइस्ट दिख रही है, लग रहा है कि इतने कम खर्चे में और सूजी से ये केक बनी है। केक बहुत ही डिलीशियस है, दिखने में तो बहुत ही सुंदर है, मुझे तो अच्छी लग रही है, आपको कैसी लग रही है ये तो आप बताएंगे। और केक बहुत ही डिलीशियस लग रहा था, ये मुझे पता है क्योंकि मैंने खाया है। बहुत ही सॉफ्ट और मॉइस्ट है और हेल्दी भी है, सबसे ज़रूरी बात। तो इस केक को आप ज़रूर ट्राई करें और आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में बताना। रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इस वीडियो को लाइक करें। और अगर हमारे चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करें। आज के लिए इतना ही, bye bye and take care.